दोस्तों नमस्कार जयतान न्यूज में आपका स्वागत है ओप्चारी ग्रूप से बताना चाहूंगा मेरा नाम आई भी खान है और आप देख रहो जयतान का सबसे बड़ा जयतान न्यूज यूटूब दरसल आज हम हिंदि में बात कर रहे हैं आए दिन आप आमरी भसा मार प्रवड़ी में सुनते होंगे लेकिन चुकि आज इस जयतान न्यूज के लिए एक बड़ा उस्र है बड़ा उस्र इसलिए को चुकि जयतान पंचे समिति में 38 ग्राम पंचे थे और आज 38 ग्राम पंचे तो के सरबंचों के दो साल का कारेकाल आज फूल हो गया और इसी सि प्रवड़ी में हमेसा अग्रीन रेती है वो है निम्बोल ग्राम पंचे और इसे निम्बोल ग्राम पंचे तके सरबंची असोग जी सौलंग की है जो सांदार मतों से दो साल पहले जीते थे आज इनका कारेकाल दो साल पूर्ण हो गया दो साल पहले भी मैं अपनी किये या नी किये ऐसे तमाम बिंदू है जिन पर ग्रामेडों के साथ भी बात करेंगे और सरबंची साथ भी बात करेंगे तो बताना चाहूंगा कि मैं इसमें निम्बोल ग्राम पंचे इत मुख्यले पर मौजूद हूँ बताना चाहूंगा कि निम्बोल के पास में एक द अलावा एक पर्मुक मांग थी मैं जिसमें ग्राम पंचे सर्पन साहब के चुणों में आये था उसमें लोगों ने मुख्य समश्य बताई थी के जयतान से लगा कर निमोल तक सड़क नहीं है और साहित दो साल में मैं अभी आये इथा वहां काम चल रहा है सर्पन साहब ने सा बारहाल मेरे साथ मोजूद है ग्राम पंचेत के सर्पन साहब जिन को दो साल पूरे होने पर में सुब काम नाहीं देता हूँ असोग जी शौलंकी को थेंक्यों आप निमोल निमोल में पदा रिया इनवास आपर मॉस्ट वेलकम और इन दो साल में मारे इन गाउन रहे आश साथ करों इन दो सलों में आपने क्या क्या चुक्त जंता ने आपको जन्मत दिया बड़े मतों से आपको इसे जेतान पंचे सिम्मतिव साहित समवत्यू जातक मुझे जानगरी आप दूसरी स्तान पर हो एक सर्पाश और है वह भी आपकी तरह भारी मतों से विज़े होते आपने क्या दिया इन दो सलों में सर्पंच बंस एक प्राकृतिक आपथा आगए थी कोरुना क्राश चुक्त करते हुए जो हमने पूरे गाउं के युवारों के साथ के मिलकर कोरुना से होने वाली बिमारियों के लिए बचाओ के लिए दवय चिट्टाओं सेनिटाइजर मास्क अंगरवड़ी कार्य करता द्वारा गरगर सर्वे बामासों के द्वारा जो आसाई परिवार थे उनको किट वित्रेन करना उसमें हमारा समय निकल गए लगबग साल बढ़तों साल बढ़ निकलने के बाद में अभी हमारा सुचरू रूप से जो कारीय चल रहा है सर पर स्बाराने के बाद में उस नेर के माधियम से जाओं मैं तलाब न में तलाब पानी से बरने के बाद में ने के दोराही पूरे के पूरे 546 पोदें और आज 100 परशन वह सक्सेस्पुल और वो आपके पर सामें देख रहें थाह नहीं 00es दौधशवीजन कोच एंदर के त्वंग सब्सक्इब भुक्त वेक्षान पूरे आज-पास के जो खेत खेत एक पानी के लिए सप्लाई होने वाले थे जो रिचाहज होने वाला था वो नहीं हो पाया तो हम से अपील करेंगे जो भी घुब इसमें तरहीमें जो फेजिंक्ट कर रहा है पानी की निकाश्ची के लिए पाइप दखन दखने जिससे यह पूरी गोचर का अगली बारिस में फिर यह उपान पर तलाब बढ़ जाए और सब को फाइदा पहुंच जाए कि सर्पल सहाब सिक्षा के छेतर में क्या उपलब दी रही आपकी इस गाउं के लिए सर पर तो मेरा पहला बजटी सिक्षा के छेतर में पूरे विद्याले के अंदर कक्सा कक्स में सिसी केमरे लगाए गए जिसे अनुशाशन पड़ई का वातावरन अच्छा रहे सबसे पहले तो सिसी केमरे लगे उसके बाद में स्कूल के अंदर आज की तारीक के अंदर मेरा या मानना कि पाली जिले का सबसे प्यारा नरेगा के तेत मोडल ग्राउंड जो अभी आप देख लेना बहुत ही प्यारा और बहुत ही सुन्दर सुसजित दिवारों से बित्ती चित्रों से बास्केट बोल बैड मेंटन कॉल्ट रनिंग के लिए जो ट्रेक है 200 मिटर का है पे गश्यार और मारे नि ही एक बहुत बड़ी सती हो गई थी हमारे मारे ठागुट साब मोभल सिंग जी जो C.M. साब की सबह के अन्दर उनके हाड्यय के सब्सेंद आरेटेग से देथ हो गई थी, और सीमप साब के आनक की वज़े से हमारे जो बाली का स्कूल आर्ट भी थी वोज़े से हाथ औ हाथ बीष में उसकों सेगे इसकूल में कर्मोर चिया तो यह मर्णी सौर की मोवस सिंग वी माना जाएगा क्यूंकि सेहम साब अगर यह चीज हो तबी सींस होती और चुछ उन्होंने यह सेकंडी स्कूल को कर्मोर की आप advice बालों की लिए जा सबसे पहले तो माननी विदेख साब विजपी के अविनाजी गेलोद साब है हमारे और वो सर्व माननी विदेख है और पूरी जेतान चेतर के और इस वार निम्बोल से भी वो बोटों में आगे रहे और बट विदाइक फंड से पिछले मेरे सरपंज बढ़ने में दो साल और से एक साल पहले उन्होंने विदेख को से एक मात्र पाने की पाइब लेल माल याली पर वह भी पीसडी के थरू डाली थी उसके अलवा हमें उन इस क्राम पंचेत में योगदान अभी तक कमी है हम आसा करते हैं और अप्रेक्षा भी रखते हैं सरपंज कोई पार्टी विश सब्सक्राइन है विदेले के अंदर कक्सा कक्स है बहुत सारे होस्पिटल के अंदर अस्पताल में डॉक्टर कक्स है तो हम उनसे अप्रेक्षा रखते हैं और रखना भी वाजिब है तो हम चाहेंगे कि वह इस निंबोल की तरफ भी ठंडी नजर रखे और कारी कराने की का नरगे शप्राइब करें शर्पन साथ के पास फिर लोट करूंगा कुछ ग्रामी मोजूद है क्या नाम अब आसापका छोगह शोगाराम कि देवासी हो रहाव्त को मैं भी क्या कैप प्याचान लेता हूं हूले से पैचाल तो सर्पतना कारीय काल कैसा रहा इमांदरी से बत काम बड़ी संख्या में मौजुद एक भाय साब है और हमें रहते हैं गाउं के विकास के लिए गाउं के लिए और क्या नहीं हुआ आपके गाव में? कुछ चांदना जी ने बताया है कि मुबत सिंजी की याद में एक इस्टेडियम दिया जाएगा तो जल से जल सरपन साब से अपयक्षा करते हैं कि उसको शुकृति लाहे और वो खेल मेदान के रूप में बहुत बड़ा जो रजी स्तिर का एक इस्टेडियम बना के हमें संतुष्ट हो बहुत संतुष्ट है बहुत सा जानना चाहूंगा नहरेका में लोगों को रोजकार मिलता है या नहीं मिलता है मिलता है लेकिन वह पूरा नहीं मिलता है कितना चाहिए आपको कम-कम 200 रुप्य तो मिलना चाहिए पैसे कम आते हैं लोगों के नाम तो आते है म हाल तक तो निए ज्यूंगा सब्सक्रांखरणी कोई कड़ता दितों बताना चाहिं बिदो क्या आपने अपने वार्डों करवें इन दो सालों में काम डिवाट सब्सक्राइब六 सब्सक्रावर्ण case बहुत बड़ी बात है आकलए वाद का नीब फूरा ग्राम पंचित में है फ्प शेतल बात है काई बार में जाता हो तो र déch बटता हो यह A belli बात है अच्छी बात है यह एक अच्छी पहल है होनी भी चाहिए कै אס़र िश्च शाल बहुत ही अच्छा हमार भाई जैसे रहे हम लोग तो और विकास के काम के अंदर तो एक साल से तो कोरे न था अब जो ये काम विकास के लिए आ रहा है तो आसा करते हैं कि सर्पन साब से के जदे से जदा काम करवाना पड़ेगा ठीक है नहीं और ये भी काम लाएंगे तो मारे साथ दो साल में कुछ ऐसा अनुदान भी नहीं दिया कोई को से पैसा भी नहीं आया कि विदेग साब की नजरे अभी तक इनाइत नहीं है इस निम्बोल ग्राम में लबो लबान कानी एक निकल कर यह एक मानिने विदेख है अविनाज जी लो ठालांगी उन्होंने पि अब भावी तो अभी तो परसेशन गाओं के संग हमारे साथ बहुत ही बढ़ी काम हुआ है उसमें सबसे बड़ी चीज है कि पांच आउंटन हुए पांच आउंटन में जो वर्दवान में जो अभी खेल मेदान बना ओ दस भीका तो आउंटन वह हुआ बोगास निके अब मुख्य हमारी रोड ऑस्पिटल से लेकर हमारे जो बावरियों के मोले तक में मुख्य रोड हमारी यह सबसे अब से यही प्राद्मिकतर है कि यह रोड बढ़िया बन जाए जिससे गाओं में क्योंकि मुख्य मारग है और सब भी को तकलिव होती है वित नारी और जोशना होगी और पास में जो पंचेत के पास में जो पड़ी है जमीन उसमें सारजनी उद्यान हो जाए और समुची दूरूप से मेन पानी बिजली चिकिसा यह जो समस्या है इनकी निस्तारण के लिए हम काम करेंगे और सभी वाड पंचों के साथ पूरे ग्रमिनों के सा में जो चुकि आपके निकटी एक कोई सिमेंट ही कही है उसमें रोजगार नहीं मिलदा आपने क्या प्रियास किया उन्हें योख लिए सबसे पहले यह हमारा निंबोल ग्राम का बड़ा दुर्बग्य है कि यह पिछले चौदे पंद्रे साल से नियूको सिर्मेंट प्लां कि पहले यह वह दोड़ा और जब तक रहे शीटा है नहींतर से संगस्त निकर पाएंगे डूसरी बात मैप पंचल इस्तर पर जो जन परतिनीदी होते हैं जो अधिकरी होते हैं इनका सरा मैंने सिस्टम आप खुट खान साब समस्त वे चीज को इन्होंने गोजर गेंदर र अब इसे बड़ी दुरबाग ना क्या हो सकती इसके लिए परसाशन को हमारी मदद करनी पड़ेगी और जित्ते भी बड़े जो सरकार्स के साथ चल रहे हैं बड़े नेता अगर जब तक वह मदद नहीं करेंगे और उपर से आदेश नहीं होगा तब तक यह लोग हमें ना त पास रिटर्ण वर्क कहला हो दूसरा कुछ है नहीं और रिटर्ण वर्क कहां जाता है अधिकारी के पास ही जाता है और वहां से हम खाली हाथ दा जाते हैं तो मैं चाता हूं परसाशन हमारे इसमें सयोग करें और हमारे गाओं के युवाओं को जो बाहर जाके हमारे ज़रूरी है ग्राम पर्मुक जो भी लोग और बोलना चाहता है जरूरि नहीं एक सर्पन साब के पक्ष में भी आप भी बोल सकते हैं सर्पन साब ने कोई गलत काम किया है तो आप बी कह सकते हैं क्या नाम आपका जो पानी की निकस्ती जो पानी का बाव था उसको इन फेक्टी वालो द्वरा रोग दे गया और साइट यही कार्ण है को भी venture को भी क्वराषन हो तो तो बारहाल एसे लोगों को भी आगे आला चाहे है जिननका अउरोध कररका प्रससों को भी ध्यान OFT दिने जी के पास भी जाना चाहूंगा चुकि जागरुक है आप भी अंतिम दोर में हम भी क्या कहना चाहूगे दिने जी मेजर समस्या हमारे निमबोल में अभी पेजलापूर्ति की हो रही है तो उसके लिए मैं निवेदन करना चाहूंगा खांसाब कि अभी हैलीब्रॉन सर जबे हो गया है और अभी हम टेंकरों के माधियम से सर्पन साहब ने हमने मेनद की और इस्टोरेज बना उसमें टेंकर डाल के छे साथ दिन में पेजलापूर्ति हो रही है जवही जल योजना में पानी है नहीं वहां तो खेद खल्यान लगने शुरू हो गए तो यहां इस अविनाज जी से मैं कहना चाओंगा हमारे साती भी रह चुके है हमारे साथ खूब किरकेट भी खेली है अच्छे वक्ता भी है अभी विदाइक है तो विदाइक जी ने यहां अपने राम चबूत्रे पे कहा था कि भई मैं आपको एक पेजलापूर्ति के लिए टुबेल देता हूं विदाइकोस से लेकिन आज दिन तक दी नहीं जो भी दो टुबेले हुई हमने सरकारी फंट से हमने खुदवई थी उनमें पेजल है लेकिन इतना नहीं है तो विदाइक जी से कहूंगा कि हली बोन सर्वे हो गया है आप एक देदोर एक सरकार से हम लियाएंगे दो टुबेले हो जाएगी तो आने वाले गर्मी के मोसम में हमें पेजल के लिए भटगना नहीं पड़ेगा बाकी पूरे समुचिय जेतान छेतर में ये समस्या है पेजल की और विदाइक जी ने एक दूसरी बात कही थी कि हम आपको रोजगार दिलाएंगे और हमारी सांस सधी मौद यह उन्होंने पिका ता लेकिन पाता नहीं ये बोट लेने के बाद पता नहीं कहा बगकर जाते साथ चाहिए दियाकुमारी जी ने भी पहले का चंदन सिंग जी ने लगाया कि मिल जाएगा वो एक साल हो गया वापस कुछ नहीं डाके वई तीन पात परदुर्शन हमारे यां पेजल जो यह हो रहाता तलाब में वो रोग दिया अभी पहले तेसिलदार जी नादेश दिया है विदाइक जी तो हम जब भी वो कहेंगे उसी दिन हम तैयार है चाहिए मरने के लिए भी तैयार है लेकिन इसतानी लोगों को रोजगार मिलना चाहिए हमने तो संगर्श किया दस साल लेकिन सरकारों को हमने भी देखा है सरकारे कहती कुछ है करती कुछ है यह सत्य आप पता नहीं कैसे कैसे आरोफ लगा है कि सराप पी के आए यह जन परतिनिदी है चाय भी नहीं पीते हैं और इनके उपर हैसे आरोफ लगा है वही पुलिस जबकि पुलिस के लिए हमने अच्छा कारे किया पांच भी का भूमी आउंटित कर वही पुलिस चोकी के लिए आप देख सकते हो वहां जन सयोग से हमने बड़ा होल बनवाया है लेकिन फिर भी पुलिस हमारा सपोर्ट नहीं करती है तो यह बड़ी विडमना है इस विडमना को मैं यह आपके माद्यम से कहना चाता हूं जो भी नेता हमारे उपर कोई और आप पेईजल के लिए हमें टूब करके है मैं तो यह कहना कहीं 20 लाग दे रहे हैं कहीं 25 लाग दे रहे हैं वो डाल रहे हैं अपनी पे फैस्बुक पे तो मैं यह कहना चाहता हूं कि निम्बोल भी यहां पंद्रेसोर एकांट बोड दिये उनको ठीक है ना तो उन बोटों की लाज रखने के लिए कुछ तो दे दो भाई आप अगर जो कुछ भी देना चाहते हो जाँ वो हमारे गाउं को दीजिए दिनेश वेशनों निम्बोल तो बताना चाहूंगा कि मैं इसमें निम्बोल ग्राम पंचेद मुख्याले पर मौजूद हूं बाइसाब की वेक्तिकत फीड़ा नहीं है इन्होंने ग्रामिनों की पीड़ा रखी इन्होंने काक मानिनी विदय जी उन्होंने अपने कारेकाल में साइथ उनका भी साड़े-तीन साल या पौने च्यार साल का कारेकाल होने आया लेकिन अभी तक यह बता रहे कहें विदय को से या कोई शुकृती नहीं दिये तो उमीद करना चा आप बने रहें इस जेतानी नूज के साथ हम ऐसे ही वीडियो है जो अच्छे इमानदार सरपंच है सक्सम सरपंच है जो जंता की वाके में सेवा करते हैं ऐसे सरपंचों को आगे लाने का प्रयास करेंगे दनियावाद नमस्कार जैहिं